फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Windlas biotech, Exxaro tiles, Krsnaa diagnostics, इन तीनों आईपीओ की LISTING DAY STRATEGY के ऊपर। जैसा कि आप सबको पता है कि कल आपको ये तीनों आईपीओ लिस्ट होते हुए देखने को मिलने वाले हैं और एक और आईपीओ देवयानी इंटरनेशनल आईपीओ, वो भी आपको कल लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इन तीनों आईपीओ के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, इन तीनों की LISTING DAY STRATEGY के ऊपर। देवयानी के ऊपर वीडियो अलग से दोस्तों मैं पहले से बना चुका हूं, तो अगर अभी तक आपने उसको नहीं देखा है तो आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। बट सबसे बड़ी बात, क्या यहाँ पे आपको तीनों आईपीओ के अंदर अच्छे लिस्टिंग होते हुए देखने को मिलेंगे कि म्यूटेड शुरुआत होती हुई देखने को मिलेगी? म्यूटेड शुरुआत यानी क्या कोई भी आईपीओ आपको कल नीचे खुलता हुआ देखने को मिलने वाला है, यानी नेगेटिव में खुलता हुआ देखने को मिलने वाला है? तो आपके सारे दोस्तों जो भी क्वेश्चंस है उसका इस वीडियो में आपको आंसर पता चलेगा। तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से नए जुड़े हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके ज़रूर जाना। एंड फ्रेंड्स, आप चाहे तो हमारा दूसरा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, द Share Bazar. यहाँ पे आपको हर दो दिन में एक नया वीडियो आता हुआ देखने को मिलता है। कल ही मैंने एक वीडियो यहाँ पे अपलोड किया है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं सी डी एस एल के ऊपर, एक बढ़िया मल्टी बैगर शेयर के ऊपर कि यहाँ पे आपको कैसा करता हुआ देखने को मिल सकता है सी डी एस एल। पूरी केस स्टडी करी है मैंने दोस्तों इसके ऊपर, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं इस वीडियो को भी। चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो आप जाके चेकआउट ज़रूर से कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले KRSNAA DIAGNOSTICS IPO के बारे में आप जान लीजिए। कल ये आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगी, नौ सौ चौपन रुपये इसका प्राइस बैंड तय किया गया है, जिसमें आपको करीबन पंद्रह शेयर्स मिलते हुए देखने को मिलेंगे। तो जिनको भी आईपीओ आया है, याद रखिएगा नाइन फिफ्टी फोर रुपीज़ का आपको एक शेयर मिलेगा। जो आपको टोटल शेयर्स मिल रहे हैं वो है फिफ्टीन। देखिए, ज़्यादा बड़ा आईपीओ नहीं था तो बहुत गिने चुने लोगों को ही देखिए सब्सक्रिप्शन आपको आता हुआ देखने को मिला है, अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिला है। एंड सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, रिटेल इंडिविजुअल ने काफ़ी पैसा लगाया था, नहीं आपको रिटेल में काफ़ी कंपटीशन इस बार देखने को मिला था KRSNAA DIAGNOSTICS IPO के अंदर। तो सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको याद रखना है, नौ सौ चौपन रुपये इसका प्राइस बैंड है। तो प्राइस बैंड दोस्तों नाइन फिफ्टी फोर रुपीज़, यानी आपको एक शेयर सबसे पहली बात क्या है नाइन फिफ्टी फोर रुपीज़ का मिलता हुआ देखने को मिलेगा। यानी जो gmp अभी इसको चलती हुई आपको देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स, KRSNAA DIAGNOSTICS का जो अभी आपको gmp चलता हुआ देखने को मिल रहा है वो करीबन दो सौ अस्सी रुपये के आसपास आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए, ये एक ऐसा आईपीओ है जहाँ पे कह सकते हैं कि आपका पैसा बनता हुआ आपको देखने को मिलेगा, अच्छा खासा पैसा बनता हुआ यहाँ पे देखने को मिल सकता है आपका। यानी जो नौ सौ चौपन रुपये का आपको एक शेयर मिल रहा है, उस पर दो सौ अस्सी रुपये वो आपको ज़्यादा ऊपर खुलता हुआ देखने को मिलेगा। जो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि लिस्टिंग आपको होती हुई देखने को मिलेगी करीबन यहाँ पे जो लिस्टिंग का प्राइस होगा वो आपको दोस्तों यहाँ पे देखने को मिलेगा करीबन बारह सौ तीस रुपये के आसपास, यानी बारह सौ तीस रुपये के आसपास ये आपको खुलता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पे जो हमको देखने को मिलने वाली है कि 1230 से लगाकर आपको एक रेंज होगी 1200 से 1240 की, या फिर 1250 की अगर मैं प्रिसाइसिवली कहूँ तो, क्योंकि जो चांसेस मुझे दिख रहे हैं, देखिए निफ्टी मिड कैप इंडेक्स आपको फॉल कर रहा था, इसलिए इन सब के जी एम पीज़ में गिरावट आपको आती हुई देखने को मिल रही थी। लेकिन जब से वो स्टेबल हुआ है, इन जी एम पीज़ के अंदर भी थोड़ा सा स्टेबल आया है और वो आपको थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ती हुई भी देखने को मिली है। तो जो लोगों के पास KRSNAA Diagnostics है, आप मान के चलिए आपको लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी करीबन बारह सौ तीस रुपये से लगाकर बारह सौ रुपये की एक रेंज, बारह सौ से बारह सौ चालीस, बारह सौ पचास रुपये की रेंज मान के चलिए, इसके बीच में ही आपको लिस्टिंग करवाता हुआ देखने को मिल जाएगा। और वहाँ पे प्रॉफिट आपको यहाँ पे लेना है कि नहीं लेना है वो आपका, देखिए मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा कोशिश ना करें, because यहाँ पे मुझे लगता है कि कंपनी बहुत ज़्यादा बढ़िया है और ज़्यादा लिस्टिंग गेन ना होने के कारण ये अगर आप कंपनी होल्ड करके भी चलेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन जिन्होंने सिर्फ लिस्टिंग गेन्स के लिए लगाया तो डेफिनेटली वो कल यहाँ पे सेल आउट कर दीजिएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे तीस परसेंट का रिटर्न दोस्तों कह सकते हैं सफिशिएंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न यहाँ पे मिलना बहुत मुश्किल है। हाँ, लिस्टिंग के बाद और बढ़ जाए तो चांसेस दोस्तों ये भी आपको हाई रहते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट हमारे लिए दोस्तों यही होगा देखना कि कैसा आपको ये कल कामकाज करता हुआ देखने को मिलता है। तीस परसेंट आप मान के चलिए आपको यहाँ पे रिटर्न्स मिलते हुए देखने को मिलेंगे। खुलने के बाद और बढ़ जाए तो डेफिनेटली ये पोजीशंस आपको बनती हुई देखने को मिल सकती है और आपको ये बढ़त दिखा दे। लेकिन हमको यही देखना होगा कि आगे ये कैसा आपको कामकाज करता हुआ देखने को मिलता है। और जिन लोगों को यहाँ पे खरीदारी करनी हो तो डेफिनेटली आपको मैं यही कहूँगा कि बिल्कुल आप बाइंग कर सकते हैं। कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ये कंपनी दोस्तों आपको बहुत बढ़िया करती हुई देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल मेरी यही सलाह होगी कि यहाँ पे आपको बने रहना चाहिए। तीस परसेंट के रिटर्न तो आप यहाँ पे आपको मिलते हुए देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, जो यहाँ पे आपको साफ साफ जी एम पी शो कर रही है। बट इसके नीचे खुलने के चांसेस मुझे दोस्तों काफ़ी कम दिखते हैं, तो देखना होगा कल कैसा खुलता है, क्योंकि आपको लास्ट दो आईपीओ जो खुलते हुए देखने को मिले थे वो भी जितने आपको एक्सपेक्टेशंस थी उतना आपको यहाँ पे कम मिला। तो देखना होगा ये कहाँ पे कल खुलता है। लेकिन मेरी दोस्तों जो यहाँ पे स्ट्रैटेजी है कि आपको कल बारह सौ से बारह सौ पचास रुपये के बीच में यहाँ आईपीओ खुलता हुआ देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स Windlas Biotech ये दूसरा आईपीओ जो आपको कल खुलता हुआ देखने को मिलने वाला है, इसका अगर हम GMP भी चेक करें तो करीबन नब्बे रुपये के आसपास आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों यहाँ पे आपको Windlas Biotech में देखने को मिलेगी कि सब्सक्रिप्शन इतना ज़्यादा तो नहीं आया, लेकिन जिस तरह से यहाँ पे आप GMP पिछले कुछ दिनों में चल रही है, GMP काफ़ी बढ़िया है। एनआईएस के दोस्तों जो इंटरेस्ट कॉस्ट निकल के आई थी वो ग्यारह रुपये निकल के आई थी, और जब से एनआईएस की इंटरेस्ट कॉस्ट निकल के आई है इसके GMP में दोस्तों आपको यहाँ पे कह सकते हैं कि बढ़त तो देखने को ज़्यादा नहीं मिली, लेकिन हाँ एक स्टेबल पोजीशन पे आपको मिलती हुई देखने को मिल रही है। इसका जो दोस्तों प्राइस बैंड तय किया गया था वो फोर सिक्सटी रुपीज़ किया गया था। याद रखिएगा फोर फोर्टी एट से फोर सिक्सटी का मतलब क्या है, अगर ओवर सब्सक्राइब होगा तो सबसे ऊपर वाली प्राइस बैंड पे आपको शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा, यानी चार सौ साठ रुपये दोस्तों यहाँ पे आपको एक शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा, तीस शेयर मिलेंगे, यानी करीबन आपको दोस्तों जो फ़ायदा होगा वो सत्ताईस सौ रुपये के आसपास आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। यानी चार सौ साठ में अगर आप नब्बे रुपये और जोड़ दीजिए करीबन साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास लिस्टिंग दे देगा दोस्तों ये आईपीओ। और आपको दोस्तों जो फ़ायदा होगा वो ओवरऑल सत्ताईस सौ रुपये के आसपास का फ़ायदा आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। देखिए इनफ फ़ायदा यहाँ पे भी आपको होता हुआ देखने को मिलने वाला है और मुझे लगता है कि विंडलास बायोटेक भी बढ़िया कंपनी है लॉन्ग टर्म के लिए। मुझे लगता है कि टाइम और आपके पास है तो बिल्कुल यहाँ पे होल्ड करके चलिए। लेकिन जिन्होंने सिर्फ लिस्टिंग इनकी निकाला है तो वो सत्ताईस सौ रुपये का प्रॉफिट बुक करके यहाँ पे चल सकते हैं। मुझे लगता है कि दोस्तों जो क्लोजिंग देगा वो करीबन पाँच सौ अस्सी रुपये के आसपास देता हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये स्ट्रेटेजी रहने वाली है विंडलास बायोटेक की। 550 से 580 रुपये के बीच में आपको यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिल जाएगी विंडलास बायोटेक की। अब बात करते हैं XXARO TILES की। अब फ्रेंड्स तीसरा आईपीओ है XXARO TILES. XXARO TILES भी दोस्तों आपको कल मार्केट में डेब्यूट करता हुआ नजर आने वाला है। XXARO TILES के gmp के ऊपर बात करूँ तो देखिए खासा अच्छा gmp दिखेगा नहीं, सिर्फ चार से छः रुपये के बीच में आपको XXARO TILES का करंट ग्रे मार्केट पीएम चलता हुआ देखने को मिल रहा है। XXARO TILES में दोस्तों जो दिक्कत मुझे देखने को मिल रही है कि मार्केट में भले सब्सक्रिप्शन कह सकते हैं कि बढ़िया आपको आता हुआ देखने को मिला, जिसमें रिटेल कैटेगरी ने काफ़ी बढ़िया पैसा लगाया, लेकिन जो दिक्कत आपको आई वो क्यू आई बीज और एन आई आईज की तरफ से आई। याद रखिएगा जब क्यू आई बी और एन आई आई पैसा नहीं लगा रहा है तो जो इंटरेस्ट कॉस्ट आती है वो आएगी आएगी नहीं, बहुत कम आएगी, जिसके कारण दोस्तों जो gmp होगा वो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। और ये दोस्तों क्यू आई बीज और एन आई ऐसी कंपनी में पैसा लगाते हैं जहाँ पे इनको बहुत बढ़िया पैसा मिलता हुआ देखने को मिले, और इनको यहाँ पे सही में देखिए लगा नहीं होगा कि पैसा आपको बनता हुआ देखने को मिलेगा, इसलिए सब्सक्रिप्शन बिल्कुल ना के बराबर इनका आता हुआ देखने को मिला। क्योंकि Q I Ps N I अगर पाँच टाइम्स और सत्रह टाइम्स लगा रहे हैं तो उनकी तरफ से ये बहुत कम होता है, because उनकी तरफ से जो फिगर आता है वो आपको हमेशा मैक मिनिमम होता है कि सिक्सटी टाइम्स से ज़्यादा आपको सब्सक्रिप्शन लाते हुए नजर आते हैं, इसलिए gmp इसका काफ़ी कम चलता हुआ देखने को मिल रहा है। अब इसकी जो प्राइस बैंड दोस्तों तय की गई है वो फ्रेंड्स तय की गई है एक सौ अट्ठारह से एक सौ बीस रुपये, और एक सौ अट्ठारह से एक सौ बीस रुपये का आपको शेयर मिलेगा, यानी एक सौ बीस रुपये का आपको एक शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा, आपको एक सौ पच्चीस शेयर्स मिलेंगे। तो एक सौ पच्चीस शेयर्स के हिसाब से भी अगर हम देखें यहाँ पे पाँच रुपये भी करके देखें तो आपको देखने को मिलेगा काफ़ी कम यहाँ पे आपको ओवरऑल जो, अ, प्रॉफिट का फिगर है आता हुआ देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर आप मान के चलिए कि आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये मिल जाएंगे। अब वो भी बहुत मुश्किल से, याद रखिएगा अगर चार से छः आपको gmp शो कर रहा है, इसका मतलब यही है कि हो सकता है कि नेगेटिव में भी लिस्ट हो जाए, because चार सौ, चार से छः रुपये कोई बड़ी बात तो नहीं होती है। और चांसेस ये भी रहेंगे कि आपको खुलने के बाद ये बीस परसेंट का अपर सर्किट लगा दे। तो यही है कि जिन लोगों के पास आया है वो फर्स्ट डे बिल्कुल भी बेचने के बारे में ना सोचें। यहाँ पे अगर आपने बेच दिया तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ हाथ में आता हुआ देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तो यही है कि कंपनी बढ़िया करती हुई देखने को मिल सकती है। तो जिन लोगों को यहाँ पे खरीदारी करनी है वो याद रखिए बिल्कुल यहाँ पे होल्ड करके रखें।
खरीदारी अगर करनी है तो कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको ज़्यादातर मुझे लगता है कि फेयर वैल्यू पे मिल जाएगा। लेकिन जिन लोगों ने यहाँ पे जिनको I P Os लगाए वो बिल्कुल ये चिंता ना करें, होल्ड करके चलिए, ये कंपनी आपको आगे चल के बढ़िया रिटर्न्स कमा के देके जाएगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। मुझे लगता है कि दोस्तों जो XXARO TILES की लिस्टिंग है वो करीबन 125 से 130 रुपये के बीच में होगी और चांसेस ये भी होंगे कि आप एक प्राइस बैंड लेके चले 110 रुपये से लगाकर 130 रुपये का, इसके बीच में ही आपको कोई लिस्टिंग दे देगा। और चांसेस यही रहेंगे कि आपको इसके बाद अगर ये अपर सर्किट भी लगाता है उसके चांसेस बिल्कुल कम है, लेकिन हाँ कोशिश कर सकता है बढ़ने की। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.